हेलो स्टूडेंट्स, आगे बढ़ते हुए अब हम प्रतिस्थापन विधि का तीसरा कदम सीख लेंगे और इसी कदम के साथ प्रतिस्थापन विधि समाप्त हो जाएगी और आप पे बनने भी लगेगी। देखो, अगर हमें दो समीकरण दिए गए हैं कुछ इस तरीके से, तो इन दोनों समीकरणों को हम सबसे पहले लिखेंगे कि दिए गए सम, दिए गए रैखिक समीकरण युग्म। तो दोनों समीकरणों को हम नीचे लिख लेंगे। पहले वाले को समीकरण एक बना देते हैं, ये देखिए, और दूसरे वाले को समीकरण दो बना देते हैं। अब यहां से हम प्रतिस्थापन विधि करेंगे, आपको बहुत ध्यान से देखना है, एक्स वाई के मान हम निकालेंगे। देखो, प्रतिस्थापन विधि का पहला रूल क्या होता है, समीकरण एक से शुरुआत करते हैं। कहां से शुरुआत करते हैं? समीकरण एक से। तो हम यहां पे लिखेंगे समीकरण एक से। बहुत ही ध्यान से समझना, मैंने आपको अलग-अलग पहला कदम और दूसरा कदम सिखाया है, तो आपको अच्छे से पता होगा कि समीकरण एक से शुरुआत होती है। तो समीकरण एक लिखेंगे सबसे पहले और पूरा समीकरण एक हम नीचे लिख देंगे, जो कि होगा दो एक्स धन तीन वाई बराबर छह। ये पूरा समीकरण एक होगा। अब इस समीकरण एक से हम x का मान निकालेंगे। तो y वाला जो पद है ना, इसका पक्षांतर करेंगे इस तरफ। तो पहले हमने लिखा दो एक्स, लेकिन ये जो y वाला पद है ना, प्लस में है ना तीन वाई, इसको हम नहीं लिखेंगे क्योंकि हम इसका पक्षांतर करेंगे और जिसका पक्षांतर करते हैं उसको हम नहीं लिखते हैं। तो इसको नहीं लिखा, बराबर में छह डायरेक्ट लिख दिया, बराबर छह। अब ये जो प्लस का तीन वाई है, इसका इस तरह पक्षांतर कर लिया तो माइनस का क्या हो गया, तीन वाई हो गया। तो इस तरीके से प्लस वाले चीज माइनस में यहां पे चली जाएगी। इसके बाद हमें x का मान निकालना है, तो ये दो जो लिखा है ये x के साथ में गुणा में लिखा है, तो गुणा वाली संख्या कहां आ जाएगी, बटे में। तो x बराबर होगा छह माइनस तीन वाई और बटे कितना आ जाएगा, तो बटे दो आ जाएगा। और इसे हम बना लेंगे समीकरण नंबर तीन। ठीक है, तो ये हो गया। यहां तक मैंने पहले कदम में आपको सिखाया है, अगर आपने नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाके आप क्रम से समझ सकते हो। तो x बराबर ये हो गया। अब x का मान है छह माइनस तीन वाई बटे दो, ये x की जगह पे लिख सकते हैं। तो आगे हम लिखेंगे कि x का मान समीकरण दो में रखने पर, तो x का जो मान आया है ना, वो कहां रखेंगे, समीकरण दो में। समीकरण दो में रखने पर। अब समीकरण दो कहां पे है बताओ जरा। ठीक है, ये है अपना समीकरण दो। समीकरण दो में सबसे पहले क्या लिखा है? तीन, तो आप लिखोगे यहां पे तीन। लेकिन उसके बाद क्या लिखा है? उसके बाद लिखा है x, तो x की जगह पे आप x का पूरा मान रखोगे, तो कोष्टक लगा दो। x का मान है छह माइनस तीन वाई बटे दो, तो यहां पे लिख दो छह माइनस तीन वाई बटे दो और कोष्टक कर दो बंद। फिर प्लस दो वाई बराबर बारह लिखा है, तो यहां पे हम लिखेंगे कि प्लस, फिर लिखेंगे दो वाई, फिर बराबर, और फिर लिख देंगे बारह। ये देखो इस तरीके से लिख लिया। अब कोष्टक के बाहर जो संख्या है तीन, अगर ये ऊपर और नीचे की अगर कट रही है तो काट देंगे और नहीं कट रही है तो नहीं काटेंगे। ठीक है, तो देखो फिलहाल तो नहीं कट रही है ना, तो इसलिए हम तीन का गुणा इस छह में करेंगे और तीन का गुणा इसमें भी करेंगे, मतलब जहां तक कोष्टक फैला है वहां तक गुणा करेंगे। तो छह तिया अठारह, माइनस लगा है तो माइनस, और तीन का नौ बाई, ठीक है, और बटे कितना हो जाएगा, तो बटे आ जाएगा दो, और प्लस दो बाई बराबर बारह हमने ज्यों का त्यों लिखा, प्लस दो बाई बराबर बारह। अब ये जो स्टेप है ये हल करना मैंने आपको दूसरे कदम में सिखाया था। दूसरे कदम में मैंने क्या सिखाया था कि इसका गुणा इसमें होता, लेकिन अभी तक आपको समझ आ रहा है ना। सबसे पहले दोनों समीकरणों को समीकरण एक और दो बना दिया। समीकरण एक से शुरुआत की तो यहां से x का मान निकाल लिया, जिसे हम समीकरण तीन बना लेते हैं, और जो भी x का मान आया है इसे हम x की जगह पे समीकरण दो में रख रहे हैं, तो हमने x की जगह पे रख दिया। अब जैसे आगे कोई संख्या है तो इसका गुणा इसमें भी होगा, इसका गुणा इसमें भी होगा, और बटे दो प्लस दो बाई बराबर बारह हो गया। अब देखो ये जो बटे में दो है और ये गुणा करेगा इससे, ठीक है, मैंने ये दूसरे कदम में आपको यहां से सिखाया था कि ये सिचुएशन हमेशा प्रतिस्थापन विधि में आती है। तो क्या करोगे, ऊपर के दोनों पद ज्यों के त्यों, अठारह माइनस नौ बाई, ये दोनों पद ज्यों के त्यों, दो का गुणा करोगे इसमें, दो दूनी चार, तो कितना हो गया चार बाई, और दो सबके बटे में आ जाएगा। मतलब क्या हुआ इसका कि अभी इन दो पदों के बटे में दो था, लेकिन दो ने इससे भी गुणा कर दिया तो अब सबके बटे दो आ गया। भले ही ये चार बाई हो गया, लेकिन सबके बटे क्या आ गया, दो आ गया। तो मतलब अगर एक संख्या बटे के रूप में हो और दूसरी संख्या बटे के रूप में ना हो तो लघुत्तम से हम गुणा कर सकते हैं, यानी एलसीएम बटे एक करके कर दो, चाहे डायरेक्ट कर दो। तो बटे एक करने में थोड़ा प्रोसेस लंबा होता है, तो हमने डायरेक्ट किया, दो का गुणा दो में तो दो दूनी चार बाई और बटे में दो ज्यों का त्यों।
ऐसा कब करना है? जब एक संख्या बटे में हो और एक संख्या बिना बटे वाली हो। तो जो बटे वाली संख्या होती है ना, वो उससे गुणा करके उसके भी बटे में वो आ जाती है। देखो अभी तीनों पदों के बटे में दो है, एक, दो और तीन, और बराबर कितना है? बारह। मतलब गुणा भी कर लेगी और बटे में भी रहेगी, यह ध्यान रखना है, ठीक है। अब देखो त्रियक गुणा करेंगे, बारह के बटे कुछ नहीं था तो हमने एक कर लिया, तो इसका इसमें होगा, तो एक का गुणा किसी भी संख्या में होगा वो संख्या ज्यों की त्यों रहेगी, यानी कि अठारह माइनस नौ वाई प्लस चार वाई और बराबर बारह दूनी चौबीस हो जाएगा। क्लियर हुआ कि नहीं? अब बाई बाई एक तरफ और संख्या संख्या एक तरफ कर लेंगे, तो देखो ये माइनस नौ बाई प्लस चार बाई इसी तरफ रह लेते हैं, तो माइनस नौ बाई और प्लस का कितना हो जाएगा चार बाई बराबर ये चौबीस तो पहले से लिखा था, और ये जो अठारह है जिसको हमने यहां पे नहीं लिखा था, क्यों नहीं लिखा था? क्योंकि हमें इसको उस तरफ ले जाना, तो प्लस का है इस तरफ आएगा तो माइनस का अठारह हो जाएगा। अब देखो माइनस का नौ बाई प्लस का चार बाई है तो माइनस का पांच बाई बचेगा, क्योंकि जो नौ में से चार यानी बड़ी संख्या में से हमेशा छोटी संख्या ही घटती है, लेकिन चिन्ह बड़ी संख्या का रहता है। नौ में से चार घटाया तो पांच आया, लेकिन बड़ी संख्या माइनस की थी तो माइनस लगा दिया, और बराबर देखो चौबीस में से अठारह घटा दो तो चौदह में से आठ जाएंगे तो कितने बचेंगे? छह। देखो छह बचे कि नहीं, तो ये छह ही बचेगा। अब इसके बाद ये प्लस का छह बचेगा क्योंकि चौबीस बड़ी संख्या थी। अब ये जो बाई के साथ में माइनस पांच ये गुणा में है, गुणा वाली संख्या बटे में, तो बाई बराबर कितना आ जाएगा? माइनस छह बटे पांच, और ये जो है हमारा आंसर आ जाएगा बाई का मान। अब बाई का मान हम जो है अगर वापस यहां पे रख दें जहां पे यहां पे, तो x का भी मिल जाएगा। तो बाई का मान कहां रखते हैं? बाई का मान समीकरण तीन में रखेंगे हमेशा। बाई का मान कहां रखेंगे? समीकरण तीन में। तो देखो ये, तो x बराबर छह माइनस तीन, बाई की जगह कितना है? माइनस छह बटे पांच, तो यहां पे लिखा माइनस छह बटे पांच और बटे दो। बिल्कुल टेंशन नहीं लेना है, लग रहा है थोड़ा थोड़ा कठिन है लेकिन नहीं है, बस ध्यान से देखते जाओ। तो x बराबर यहां पे आपको क्या करना है, देखो नियम पता है तो सब कुछ बनेगा। माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस, तो छह के बाद आप सीधा प्लस लगा के ऊपर ऊपर नीचे की संख्या कट रही है तो काट देना है, नहीं कट रही है तो ऊपर ऊपर का गुणा नीचे नीचे का गुणा। तो देखो छह तिया अठारह, अठारह और बटे कितना आ जाएगा पांच, छह तिया अठारह और बटे पांच, और सबके बटे क्या है दो है। अब यहां पे भी आपको बड़े ध्यान से करना है। अब ऐसा जो सवाल है, अगर ऐसी सिचुएशन फंसती है तो क्या करोगे आप, पांच का गुणा इसमें करोगे, छह पंचे तीस प्लस अठारह सबके बटे। देखो मैंने बताया कि अगर एक संख्या बटे में हो और दूसरी संख्या बटे में ना हो तो आप लघुत्तम कर सकते हो, यानी इस संख्या का इसमें भी गुणा कर दो तो इसके भी बटे आ जाएगी। तो छह पंचे तीस, छह पंचे तीस प्लस अठारह अब सबके बटे क्या हो गया? पांच। अब जब सबके बटे पांच आया तो सबके बटे में तो दो भी था, तो पांच गुणे दो यानी बटे बटे भाई भाई, तो ये पांच गुणे दो हो गया। क्यों? क्योंकि आप ऐसे भी समझ सकते हो कि जैसे पंच छक्के तीस प्लस अठारह और सबके बटे पांच करेंगे और उसके भी बटे दो होगा, तो वो पलट के दो के बटे एक करेंगे तो पलट के एक बटे दो ही हो जाएगा, तो वो नीचे ही आएगा, इसलिए मैंने पांच गुणे दो ही लिख दिया। तो x बराबर कितना आएगा? तीस और अठारह अड़तालीस और बटे पांच दूनी दस, यानी x का मान आएगा चार दशमलव आठ। ठीक है, तो ये x का मान भी हम निकाल के प्रतिस्थापन विधि को सॉल्व कर सकते हैं। तो प्रतिस्थापन विधि के दो कदम मैंने आपको बताए और धीरे धीरे आप सीखोगे। पहला कदम अगर आपको पता है, दूसरा कदम पता है, तो तीसरे कदम में आप बहुत कुछ सीख चुके होगे और कोई भी आपको सवाल दे दिया जाए आप उसको आराम से करना स्टार्ट कर सकते हो। और खुद से प्रैक्टिस करोगे हर एक सवाल में तो भी बनेगा, और मैं जो सवाल बताऊंगा उस वो भी आपको समझ में आएगा और बनेगा। अब देखो ये सवाल जो है इसको आपको वीडियो को पॉज करके करने की कोशिश करना है, देखते हैं कितना बनता है। अब मैं आपको बताता हूं, बड़े ध्यान से समझना एक एक चीज। सबसे पहले हम लिखते हैं दिए गए समीकरण युग्म। अब दोनों समीकरणों को हम लिख लेंगे। जैसे पहला समीकरण होगा तीन एक्स धन दो वाई बराबर पांच, इसको हमने बना दिया कि ये रहेगा अपना समीकरण एक, और दूसरा लिख लेते हैं दो एक्स माइनस तीन वाई बराबर सात, इसको बना लेंगे हम समीकरण दो। अब प्रतिस्थापन विधि का पहला रूल क्या कहता है कि सबसे पहला समीकरण जो है उसी से स्टार्ट करो और x का मान निकालो। तो समीकरण एक से, तो समीकरण एक पूरा उठा लेते हैं जो कि दिया गया है तीन एक्स धन दो वाई बराबर पांच। ये समीकरण एक पूरा उठा लिया। अब यहां से क्या करना है, x का मान निकालना है, तो y वाला पद जो है उसका पहले पक्षांतर करते हैं। तो तीन एक्स हमने लिखा, जो y वाला पद है इसको ये प्लस दो वाई है तो इस तरफ आएगा माइनस का दो वाई, तो यहां नहीं लिखना तो बराबर सीधा पांच लिख दोगे, बराबर और पांच लिख दो और उसके बाद लिख दो माइनस का दो वाई। तो ये हो गया पक्षांतर। अब हमें x का मान चाहिए, तीन एक्स का नहीं चाहिए, तो तीन जो गुणा में है उसे बटे में पहुंचा दो, तो x बराबर होगा पांच माइनस दो वाई और बटे में कितना आ जाएगा, तीन आ जाएगा, और इसे हम बना देंगे समीकरण नंबर तीन। ठीक है, क्लियर समझ में आ रहा है। अब जो x का मान आया है इसे हम समीकरण दो में रखेंगे जैसा कि विधि कहती है। तो x का मान समीकरण दो में रखने पर, समीकरण दो में रखने पर, चलिए रख देते हैं। तो समीकरण दो ये है, तो दो लिखा है तो दो, और जहां x है तो x की जगह पे हम ये पूरा मान रख देंगे। तो रख देते हैं पांच माइनस दो वाई और बटे कितना आएगा तीन, ये देखिए, और माइनस तीन वाई बराबर सात, समीकरण दो बाकी का ज्यों का त्यों लिखेंगे, माइनस तीन वाई बराबर सात। ठीक है, तो क्या कर रहे हैं हम, केवल मान रख रहे हैं और कुछ भी नहीं कर रहे हैं। ठीक है, तो हमें ये समीकरण दो जो दिया गया था ना, उसमें जो x है ना उसकी जगह पे ये जो x का मान हमने निकाला है ना समीकरण एक से, ये पूरा मान रख देना है और बाकी पूरा समीकरण ज्यों का त्यों रहेगा। बोलो समझ पा रहे हो ना? अगर ये ऊपर नीचे के कट रहे हैं तो काट दो, नहीं कट रहे हैं तो डायरेक्ट इसका इसमें गुणा कर दो और इसका इसमें भी गुणा कर दो, क्योंकि यहीं तक कोष्टक है। तो दो पंचे दस, माइनस लगा है तो माइनस, और दो दूनी चार बाई, और बटे में कितना रहेगा तीन, और माइनस तीन वाई बराबर सात है तो ये हमने लिख लिया। और यहाँ बराबर चल रहा है तो आप यहाँ पे इम्प्लाइज एट चिन्ह का उपयोग भी कर सकते हैं। अब ये जो सिचुएशन आती है ये मैंने दूसरे कदम में आपको सिखाई थी कि जैसे एक संख्या बटे में है और दूसरी संख्या बटे में ना हो तो हम क्या करेंगे, इसका इसमें गुणा कर सकते हैं और एलसीएम से गुणा होगा तो सबके बटे में वो संख्या आ जाती है। जैसे 10 माइनस चार वाई, अब देखो तीन तिरका नौ, जो चिन्ह लगा रहता है वो ज्यों का त्यों रहेगा, संख्या का संख्या में करो केवल गुणा, तीन तिरका नौ बाई और सबके बटे कितना आ जाएगा, सबके बटे ये तीन आ जाएगा और बराबर कितना हो जाएगा सात, और बटे में कुछ नहीं है तो एक आ जाएगा। ठीक है, अब देखो तिर्यक गुणा करेंगे, यहाँ पे हम लिख भी सकते हैं तिर्यक गुणा। अब तिर्यक गुणा कैसे करते हैं, इसका करेंगे इसमें और इसका करेंगे इसमें। तो एक का करो पहले तो आएगा दस माइनस चार वाई, एक का करोगे ज्यों का त्यों आता है दस माइनस चार वाई माइनस नौ वाई, और यह देखो सात तिया इक्कीस, कितना हुआ सात तिया इक्कीस, बाई बाई एक तरफ, संख्या संख्या एक तरफ, तो ये देखो नौ चार तेरह वाई हो जाएगा, माइनस का तेरह वाई। ठीक है, नौ और चार कितने हो जाएंगे माइनस के तेरह वाई बराबर ये इक्कीस है और इक्कीस है और ये जो दस है इसका पक्षांतर इस तरफ हो जाएगा तो ये माइनस का दस हो जाएगा। तो यहां से अब हम माइनस का तेरह वाई बराबर 21 में से 10 चले जाएंगे तो 11 बचेंगे, क्योंकि 11 10 और 11 21 होते हैं, आप देख सकते हो। और प्लस के बचेंगे तो y बराबर आएगा माइनस ग्यारह बटे तेरह। क्लियर है कि नहीं? तो विधि आपको सीखना है, संख्याओं से कोई लेना देना नहीं है। विधि सीख जाओगे एक बार तो कोई भी सवाल है वो बन जाएगा। तो ये y का मान है, y का मान आप कहाँ रख दोगे, सीधा समीकरण तीन में यहाँ पे रख दोगे तो x का मान आ जाएगा। तो मैं ट्राई करता हूँ यहाँ पे, तो x बराबर आएगा पाँच माइनस दो और y की जगह पे आ जाएगा माइनस ग्यारह बटे तेरह और बटे कितना है तीन। तो x बराबर फिर से वही चीज पाँच माइनस माइनस हो जाएगा प्लस और ग्यारह दूनी बाईस और बटे कितना तेरह और बटे कितना तीन। तो x बराबर फिर वही एक संख्या बटे में है, एक संख्या बटे में नहीं है तो इसका इसमें गुणा कर दो, तेरह पौने पैंसठ और प्लस कितना हो जाएगा बाईस। अब सबके बटे तेरह लिख सकते हैं और बटे में कितना है तीन। तो देखो पैंसठ और बाईस जोड़ दो कितने हो जाएंगे, पाँच और दो सात और छः और दो आठ, सतासी, सतासी बटे तेरह और ये इसके बटे कुछ नहीं तो एक कर सकते हैं, तो तीन बटे एक पलट के हो जाएगा एक बटे तीन। तो देखो ये तीन एक्चुअली में बटे में ही रहता है तो एक गुणा हो जाता है, तो x बराबर आएगा सतासी बटे तेरह तिया उनतालीस। तो ये जो है x की वैल्यू आ जाएगी। मैं तो केवल सॉल्व कराना आपको सिखा रहा हूं, किसी भी कंडीशन में आप प्रतिस्थापन विधि को सॉल्व कर पाओ। हालांकि किताब में प्रश्नावली में थोड़े सरल सरल सवाल हैं, इससे थोड़े सरल हैं, लेकिन कभी एक दो सवाल हैं ऐसे जिनमें आपको कैलकुलेशन कर सक, करना पड़ सकता है। इसलिए मैंने आपको प्रतिस्थापन विधि को जितना हो सकता उतना डिटेल में बताया है। ये मैंने सवाल कराया, इसके पहले मैंने आपको ये सवाल कराया, ये दोनों सवाल की हेल्प से प्रतिस्थापन विधि मैंने आपको बताने का पूरा प्रयास किया है। I hope कि आपको ये दोनों विधियां अच्छे से समझ में आ गई होंगी। अगर प्रतिस्थापन विधि समझ आई है तो आगे की प्रश्नावलियों को भी आप अच्छे से कर पाओगे और वहां पे भी मैं डीपली ही समझाऊंगा, हर एक सवाल को अच्छे से समझाऊंगा। तो क्या होता ना कि जैसे कोई चीज़ पढ़ लेते हैं तो वो चीज़ फिर आसान लगने लगती है। इसी तरीके से अगर प्रतिस्थापन विधि आपने तीनों कदम अच्छे से समझे हैं तो आने वाले जो सवाल हैं उनमें आपको अच्छा लगेगा और आप जानोगे समझोगे कि सर क्या बता रहे हैं। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में और करते हैं शुरुआत फिर प्रतिस्थापन विधि की। Thank you.